Articleship training में आपके पास तीन ऑप्शन बनते हैं। सबसे पहला आपके पास ऑप्शन है बिग फोर फर्म, दूसरा आपके पास जो ऑप्शन होता है वो होता है सीएमए का या फिर सीए का mid size firm. Mid size में भी ऑब्वियसली अगर फर्म देखा जाए तो ये स्मॉल साइज भी हो सकता है, ये मिड साइज भी हो सकता है, ये लार्ज साइज भी हो सकता है, बट उतना लार्ज नहीं कि बिग फोर है, ये बिग टेन, बिग ट्वेंटी ऐसा हो सकता है। एंड तीसरा ऑप्शन है आपके पास, आप इंडस्ट्री में जा सकते हो, टाटा मोटर्स में जा सकते हो, आदित्य बिरला ग्रुप में जा सकते हो, ऐसा वाला पार्ट। अब तीनों के अपने अपने फायदे नुकसान है। सर मेरा तो रैंक आया है, सर मेरे तो बहुत अच्छे मार्क्स आए, दोनों ग्रुप पहले अटेम्प्ट में क्लियर है, सर बिग फोर चले जाऊं, आपको प्रेफरेंस वो देंगे जरूर, बट वो प्रेफरेंस दे रहे इसका मतलब आप अच्छा काम कर रहे हो ऐसा नहीं है। आपको ये समझना ज्यादा जरूरी है यहाँ पे कि क्या आपके लिए वो आपके फ्यूचर में हेल्प कर सकता है, कुछ अचीव करने के लिए, कोई चीज के लिए हेल्प कर सकता है क्या, वो पहले सोचना जरूरी है। अगर आप बिग फोर फर्म में जाते हो तो बिग फोर फर्म में जाने का सबसे पहला फायदा, अगर आप आगे फ्यूचर में अगर आपने सोचा है या आपके फैमिली से बात हुई है और आपको लगता है कि आपने जॉब करना चाहिए एटलीस्ट कम से कम पांच से छह साल पास होने के बाद, सीए में पास होने के बाद, ठीक है ना, उस केस में आप बिग फोर फर्म में जाइए। क्यों? आपको फायदा बताता हूं। फायदा क्या है, आपने बिग फोर से Articleship कर ली, सपोज ई एन वाई से Articleship कर लिया आपने, अब उनके लिए आप काम की चीज बन गए, उनके लिए आप एसेट बन गए, क्योंकि उन्होंने क्या कर लिया, उन्होंने आपके ये डेढ़ साल में दो साल में आपको अच्छे से समझा दिया, सब आपको सिखा दिया, पढ़ा दिया, आप ट्रेन हो गए। अब वो आपको एक्चुअल में यूज कब करेंगे, जब आप सीए में बन जाओगे उसके बाद। तो उनके लिए फायदा है ना, तो वो क्या करेंगे, वो आपको एक दो लाख रुपए बाकी लोगों के कंपेरिजन में ज्यादा दे सकते हैं। अब सपोज मैंने बिग फोर से Articleship नहीं की, मैंने नॉर्मल फर्म से Articleship की और फिर मैं सीए में बन के बिग फोर में जाता हूं जॉब करने के लिए, because ये मुझे ज्यादा बढ़िया पैकेज नहीं दे सकते, पैकेज यही बढ़िया देगा सीए में बनने के बाद। अभी तो स्टाइपेंड खैर इतना फर्क नहीं पड़ता, बट बाद में ये पैकेज ज्यादा देगा। तो अगर ये ज्यादा पैकेज दे रहा है और मुझे जॉब ही करना है तो मैं यहां जाऊंगा। अगर मैं यहां जाता हूं तो मुझे सिर्फ छह लाख मिलेंगे, बट वो इंसान जो पहले से बिग फोर में Articleship कर रहा है उसको आठ लाख मिलने के चांसेस ज्यादा है। एग्जाम्पल दे रहा हूं दोस्त, ऐसा नहीं छह लाख आठ लाख दस बारह लाख भी हो सकता है, जो भी होगा, तो वो डेढ़ दो लाख रुपए का मिनिमम फर्क पड़ता है। अगर अभी का मैं आपको ट्रेंड बताऊं, इस साल में दो हज़ार चौबीस में जो लोग जॉब ढूंढ रहे हैं, जो फ्रेशर सीएमए से जो पिछले अटेम्प्ट में क्वालिफाई हुए थे, यानी कि जून के अटेम्प्ट में, उसके बाद से जो जॉब ढूंढ रहे हैं, एक मिड साइज फर्म वाले को लगभग छह आठ लाख रुपए के बीच में मिल रहा था, और जो बिग फोर वाला है उसको थोड़ा सा आठ दस लाख रुपए के बीच में मिल रहा था, प्रोवाइडेड उतनी डिमांड उस पर्टिकुलर चीज में है जहां आप जा रहे हो। कुछ लोगों को रिलोकेट भी होना पड़ता है उसके कारण से। से फॉर एग्जांपल आपको जॉब करना है, फर्म में ही करना है, बट पूना में जो फर्म है वो आपको ज्यादा you can afford नहीं कर पा रही है, दिल्ली में जो फर्म है वो आपको ज्यादा अफोर्ड कर पा रही है, तो आप वहां रिलोकेट हो सकते हो। सो that is secondary. तो यहाँ पे फायदा सबसे बड़ा वो है। यहाँ पे नुकसान क्या है? यहाँ पे नुकसान है डिपार्टमेंटलाइजेशन का। मतलब आप अगर आज इनकम टैक्स में चले गए, आपने आज बिग फोर ज्वाइन कर लिया, इनकम टैक्स के डिपार्टमेंट में डेलॉइट में आप चले गए। अब डेलॉइट में बिग फोर में आपने टैक्स में इनकम टैक्स में चले गए, तो आपको वो डेढ़ साल पंद्रह महीने जो भी आपका Articleship पीरियड है उसमें आपको सिर्फ इनकम टैक्स में ही रखेंगे वो।
जरूरी नहीं, ऐसा कहीं लिखा नहीं है, बट ये होता है। इसका मतलब आपके साथ भी ये होगा जरूरी नहीं, बट आप उनके साथ टैकल नहीं कर पाओगे, कुछ बोल नहीं पाओगे उनसे कि मुझे यहाँ से निकाल करके जीएसटी में डालो, मुझे थोड़ा जीएसटी भी सीखना है, मुझे थोड़ा आईएफआरएस भी सीखना है, मुझे थोड़ा कॉस्टिंग भी सीखना है, मुझे ऑपरेशंस में भी काम करना है। ये आपको उतनी फ्लेक्सिबिलिटी शायद प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। नसीब अच्छा रहा तो होता है, नहीं होता ऐसा नहीं है, हो सकता है, बट ये बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो यहाँ पे पॉजिटिव चीज है आपको थोड़ा सा पैकेज का, इवन स्टाइपेंड में भी अगर ये आपको पांच हजार रुपये महीने का देगा, सात हजार रुपये महीने का देगा, ये आपको बारह तेरह पंद्रह हजार रुपये महीने का दे सकता है as a stipend along with the articleship. ये भी फर्क है। बट चलो उसको दो मिनट इग्नोर करते हैं कि अपना मेन इंटेंशन है समझना, एक्सपोजर मिलना, ट्रेनिंग लेना। तो वो स्टाइपेंड के पैसे को दो मिनट साइड भी रख दिया, बट वो पैसा जो आप कमाओगे आगे जाके सीएमए बन के, वो तो अपने काम का है, उसी के लिए तो हम ये सब कर रहे हैं, तो वो यहाँ ज्यादा मिलेगा डेफिनेटली, यहाँ कम मिलेगा। सीएमए के बाद भी यहाँ सीखने ज्यादा मिलेगा। तो यहाँ डिपार्टमेंट का लफड़ा है। तो if you are someone who is sure to do a job आगे जाके आफ्टर क्वालिफाइंग सीएमए, प्लस आप स्पेशलाइजेशन करना चाहते हो और आप अभी से लगभग श्योर हो कि मुझे तो स्टॉक मार्केट में काम करना, मुझे एफएम ही पसंद है, मुझे कॉस्टिंग बिल्कुल पसंद नहीं, चलो मैं सीएमए में आगे कर लेता हूं, या मुझे टैक्स पसंद है, या मुझे कॉस्टिंग पसंद है, आप श्योर हो, आपको स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट पसंद है, आप श्योर हो, उसमें जाइए, उसी डिपार्टमेंट में अप्लाई करिए, उसी डिपार्टमेंट में आपका Articleship करिए, उसी में आगे जॉब कंटिन्यू करिए, तो आपका प्रोफाइल अभी से बनते जाएगा कि मैं इस चीज में स्पेशलाइजेशन हूं। अगर ये दो चीजें आपकी बैठती है तो आप बिग फोर में जाइए। सर मेरा रैंक आ गया, सर मुझे बहुत अच्छे मार्क्स मिल गए, फर्स्ट अटेम्प्ट क्लियर हो गया मैं, तो सर मैं यहाँ चले जाऊं क्या, मुझे ले लेंगे? हाँ जाइए, बट आपके हिसाब से वो चीज फिट बैठ रही है वो चीज देखिए पहले। मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा हुआ है जिनका इंटर में फाइनल में रैंक आता है और वो लाइफ में कभी जॉब करना ही नहीं चाहते हैं, वो स्टार्टिंग से ही मिड साइज फर्म में जाते हैं, मे बी बिकॉज उनको वहां रहना है या आप उनको खुद की प्रैक्टिस करनी है आगे, या खुद का बिजनेस करना है, या फैमिली बिजनेस बढ़ाना है सपोज, तो उस केस में यहाँ एक्सपोजर ज्यादा मिलेगा। मतलब यहाँ सोचिए ना आप, ये जो होते हैं मेनली मिड साइज और small size, in fact large size भी काफी हद तक, यहां पे आपको एक्सपोजर जो मिलेगा ना, ये एक्सपोजर आपको कहीं नहीं मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा। मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स देखे हुए हैं मेरे जो सीए बनने बाद, सीए में बनने के बाद उनको अगर बोले कि पैन कार्ड कैसे निकालता है तो उनको पता नहीं है। आप बोलेंगे सर मेरा काम थोड़ी ना पैन कार्ड निकालना, अरे बट पता होना चाहिए ना उसका प्रोविजन क्या है, कैसे निकलता है, क्या होता है। बेसिक चीज है, आप आपके बिजनेस के लिए कभी रजिस्ट्रेशन कराओगे तो रजिस्ट्रेशन कैसे होता है, इनिशियल रिक्वायरमेंट्स क्या होते हैं, बेसिक आइडिया होना चाहिए अपने को। और अलग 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 बिजनेस में कौन से कौन से लाइसेंस होते हैं ये भी पता होना चाहिए, बेसिक बेसिक चीज है। इनको ये पता नहीं होता कि अगर आपको लिकर का फैक्ट्री डालना है, अल्कोहलिक लिकर का, उसके लिए आपको अलग लाइसेंस लगता है, पता नहीं है उनको, क्यों? क्योंकि इन्होंने कभी उसमें काम ही नहीं किया। यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे आपको अलग अलग इंडस्ट्री के बारे में थोड़ा थोड़ा नॉलेज आने लगता है, अलग अलग चीजों के बारे में, बिकॉज आप एक ही क्लाइंट को ले रहे हो, उसका भले 500 करोड़ का टर्नओवर हो, उसी का इनकम टैक्स भी थोड़ा सा समझने समझने की कोशिश कर सकते हो, डेटा है आपके पास, लोग है समझाने के लिए। आप थोड़ा सा क्या बोलते हैं कॉस्टिंग का काम भी देख सकते हो, आप थोड़ा सा मैनेजमेंट का काम भी देख सकते हो, आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो अगर आप ये वाले टाइप में हो तो, ठीक है। और यहाँ पे स्काई इज द लिमिट, यहाँ पे sky is the limit but in one field, not on all the fields. यहाँ पे all the fields approximately. Even if आपके बॉस ने आपको कुछ काम नहीं करने दिया जो आपको करना चाहिए था, आप किसी और के साथ एक्स्ट्रा टाइम बैठ कर वो काम सीख सकते हो। ये यहाँ फ्रीडम है। यहाँ हकाल देंगे आपको, टाइम होगा चलो प्रीमाइसेस छोड़ दो बाहर।
यहाँ वो नहीं होगा, यहाँ वो करने का चांस मिलता है। और यहाँ अगर बैठोगे काम करने तो वो आपको अलग से काम देंगे, आप आपका काम नहीं कर पाओगे। तो यहाँ बेसिकली थोड़ा सा आपको वो फ्रीडम मिल सकता है। प्लस अगर आपको जो आपका जो भी बॉस होगा, जिस जो सीए में होगा, सीए होगा या जो भी इंसान होगा, वो वो बॉस का माइंडसेट कैसे चलता है, क्या होता है, प्रैक्टिस कर रहा है तो कैसे कर रहा है, पैसा कमाया कैसे जाता है, ये यहाँ पे पूरा आप समझ सकते हो। आपके ऊपर आप कितना उसमें से निचोड़ के लेते हो। बट यहाँ ये सब करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये पूरा एक्सपोजर, एक बॉस का माइंडसेट क्या होता है समझना, अलग अलग इंडस्ट्री का नॉलेज मेनली यहाँ पे। और एक फायदा है इंडस्ट्रीज का नॉलेज, इंश्योरेंस इंडस्ट्री कैसे काम करती है, स्टील की इंडस्ट्री कैसे काम करती है, जो भी क्लाइंट्स उनके पास होंगे, जो नहीं भी होगे उसका भी नॉलेज मिल सकता है। तो यहाँ वो थोड़ा सा काम ज्यादा हो सकता है, राइट। उसके बाद लार्ज में मिक्सचर है स्मॉल और मीडियम का और आपका बिग फोर का, तो वो भी ठीक है। अगर आप कंफ्यूज हो इन दोनों में तो आप लार्ज फर्म में चले जाइएगा, बट लार्ज फर्म में जाइएगा, बिग फोर में नहीं जाइएगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ये भी मिल जाएगा और थोड़ा सा ये भी मिल जाएगा, job specialisation. This was second point out of it. अगर आप श्योर हो कि लाइफ में आपको आगे जाकर के सीएमए का यूज करना है ऑन दी अदर साइड, मतलब एज अ प्रोफेशनल नहीं, as a person who is on the part of a business, on the part of a industry, तो आप इंडस्ट्री में जाइएगा। अगर मैं बात करूं पैसे की कि सीएमए बनने के बाद सबसे ज्यादा पैसा तो ये दे रहा है, दूसरा पैसा ये देगा, फिर तीसरा ये देगा, ये स्टेबलाइजेशन ला करके देगा। तो आपको suppose for example insurance sector में बहुत काम अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है आपको, बजाज अलायंस में आप चले गए, वो आपको यहाँ पे जॉब दे देंगे, आपको Articleship दे देंगे, पॉसिबल है, राइट। दूसरा क्या, जॉन डियर करके कंपनी है, आपने सुना होगा, अभी भी उनके पोस्टिंग्स आए थे कल यहाँ परसों में उनका एक पोस्टिंग आया था कि सीएमएस की रिक्वायरमेंट है, ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है, तो उनके पुणे यूनिट में उनको सीएमएस की रिक्वायरमेंट थी। इनफैक्ट मेरे ख्याल से झारखंड में भी उनका कोई यूनिट है, मुझे सिटी का नाम पता नहीं है, वहां भी रिक्वायरमेंट थी। तो ये ऐसे रिक्वायरमेंट्स भी टाइम टू टाइम आते रहते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप ऐसा बोल सकते हो, ये अदर साइड हो गया ऑल टुगेदर। यहाँ पे आप प्रोफेशनली एसोसिएटेड हो चीजों से, प्रोफेशनली चीजें देख रहे हो एज अ प्रोफेशनल। यहाँ पे एज एन एम्प्लॉय हो जाते हो आप पूरी तरीके से। एम्प्लॉय यहाँ पे भी रहोगे, यहाँ पे भी रहोगे, बट वो एज एन एम्प्लॉय होता नहीं है, वो other side of the table आप आ रहे हो। मैं यहाँ बैठ के आपको सजेशन दूं, आपको कंसल्टेंसी दूं और आपको फॉलो करना पड़े, तो मैं कंसल्टेंसी दे रहा हूं ना, ये सब कंसल्टेंसी दे रहे हैं, ये सब काम करके दे रहे हैं, काम किसका है, काम इसका है, राइट। तो कोई ना कोई कंपनी होगी, जैसे टाटा स्टील है, एक करोड़ का, सपोज फॉर एग्जांपल एक वन थाउजेंड टेन थाउजेंड करोड़ का टर्नओवर है, तो ये इंडस्ट्री ने इनको अप्रोच किया, इनको अप्रोच किया कि हमारा ऑडिट करो, हमारा टैक्स संभालो, हमें कंसल्टेंसी दो, हमारा कॉस्टिंग संभालो, एक्सेट्रा। इन लोगों ने ये सर्विस इनको दी। अब यहाँ पे भी कोई सीए में या सीए होना चाहिए ना जो इनकी सर्विस लेने के लिए कोऑर्डिनेट करता बैठे, बात को समझे। इसके लिए इंडस्ट्री में आपका जॉब वो उस तरीके से बन जाता है। आप अगर आगे जाके सीईओ, सीएफओ वगैरह बनना चाहते हो किसी ऑर्गेनाइजेशन का, ऐसा कुछ आपके ड्रीम में है अगर, तो इंडस्ट्री कैन हेल्प यू, ठीक है। तो तीनों के अपने अपने बेनिफिट्स है। जहां जॉब मिल रहा है या जहां Articleship के लिए अपॉर्चुनिटी मिल रही है वहां चले जाओ, ऐसा मत करो, थोड़ा अपना क्लियरिटी रखो क्या है। एटलीस्ट तीन में से एक दो ऑप्शंस को थोड़ा सा प्रायोरिटाइज कर दो और फिर आप चूज करके आगे बढ़िए। This is as far as your basic training is concerned.